T twenty world cup जीतने के बाद भारतीय टी ट्वेंटी टीम में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिले. हम सभी जानते हैं कि rohit sharma, विराट कोहली, रवींद्र जडेजा अब टी ट्वेंटी फॉर्मेट से रिटायरमेंट ले चुके हैं. सबको लग रहा था कि रोहित के रिटायरमेंट के बाद अब शायद hardik pandya team india के नए टी ट्वेंटी कैप्टन होंगे. फटाफट फॉर्मेट की जिम्मेदारी अब hardik pandya के कंधों पर सौंप दी जाएगी. लेकिन gautam gambhir team india के हेड कोच बने, राहुल द्रविड़ की उन्होंने जगह ली और उसके बाद मानो टी ट्वेंटी टीम की काया पलट ही हो गई. किसी ने सोचा भी नहीं था और mister three sixty degree Suryakumar Yadav भारतीय टीम के नए फटाफट कैप्टन यानी कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल कैप्टन बना दिए गए. hardik pandya को उपकप्तानी के पद से भी हटा दिया गया. वो hardik pandya जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में team india के उपकप्तान थे, वो hardik pandya जो दो हज़ार बाईस के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद से लेकर दो हज़ार तेईस तक पूरे सीजन उन्होंने भारत की टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी की थी, लेकिन अचानक से उनको इस कप्तानी के पद से हटा दिया गया. अब एक बार फिर से रूमर्स सामने आ रही है, खबरें कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, hardik pandya फिर से team india के कप्तान बन सकते हैं. जी हाँ, hardik pandya, आपने एकदम सही सुना, hardik pandya एक बार फिर से team india के कप्तान बन सकते हैं. लिमिटेड ओवर फॉर्मेट में हार्दिक के लिए कप्तानी का विकल्प अभी भी खुला हुआ है, वो विकल्प ऑप्शन बंद नहीं हुआ है. और इसकी बात की जानकारी, इस बात के बड़े संकेत जाने माने कमेंटेटर और प्रख्यात क्रिकेट विशेषज्ञ harsha bhogle ने अपने एक बयान में दी. क्या कुछ उन्होंने अपने बयान में कहा, आपको बताते हैं. harsha bhogle ने hardik pandya के बारे में बात करते हुए कहा, टीम मैनेजमेंट की ओर से hardik pandya को सभी व्हाइट बॉल फॉर्मेट खेलने के लिए कहा गया है और उनके लिए कप्तानी का दरवाज़ा खुला हुआ है. उन्होंने ये भी कहा कि मैनेजमेंट सिर्फ Suryakumar Yadav को जांच रहा है, हार्दिक को फिट रहना होगा और कप्तान बनने के लिए व्हाइट बॉल फॉर्मेट के सभी मैच खेलने होंगे. सिंपल सा लॉजिक है, hardik pandya को अगर कप्तान बनना है तो white ball limited over cricket के सभी मैच खेलने पड़ेंगे. व्हाइट बॉल मतलब कि वनडे क्रिकेट और टी ट्वेंटी क्रिकेट एक भी मैच मिस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि पिछले दो ढाई सालों से hardik pandya की फिटनेस उनका कहीं ना कहीं सबसे बड़ा कंसर्न रही है. team india में उनकी जगह इसीलिए कहीं ना कहीं बन भी नहीं पाई. दो हज़ार तेईस का वनडे वर्ल्ड कप था, शुरुआती तीन मैच खेलने के बाद ही hardik pandya बैक इंजरी के चलते बाहर हो गए. उससे पहले दो हज़ार अठारह के एशिया कप में भी उनको बैक इंजरी हुई थी, जिसके चलते वो करीब एक से डेढ़ साल तक team india से बाहर रहे थे. और जब जब hardik pandya टीम से बाहर रहते हैं, इसका असर टीम पर साफ तौर पर देखने को मिलता है, क्योंकि hardik pandya इस समय team india के एक मजबूत ऑलराउंडर बन चुके हैं. बतौर बल्लेबाज, बतौर गेंदबाज उनकी भरपाई कर पाना उतना आसान नहीं होता. team india ने कई सारे ऑप्शन जरूर ट्राई किए, शिवम दुबे आए, विजय शंकर आए, लेकिन कोई भी hardik pandya को रिप्लेस नहीं कर सका. सभी जानते हैं कि hardik pandya की जो अहमियत है वो team india में बहुत अधिक है. स्पेशली लिमिटेड ओवर क्रिकेट में hardik pandya को रिप्लेस करना बहुत ही मुश्किल है. लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी हमने देखा था hardik pandya की करीब छः महीनों के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी हुई. वर्ल्ड कप से बाहर हुए थे, वनडे वर्ल्ड कप से, और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से उनका कमबैक हुआ. यानी कि पिछले छः सात महीनों में केवल उन्होंने I P L खेला, हालांकि फिट नजर आए, I P L में अच्छी बॉलिंग की, अच्छी बैटिंग की, उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उनका परफॉर्मेंस काबिल तारीफ था, team India world cup champion भी बनी, लेकिन फिटनेस के आधार पर ही hardik pandya से कप्तानी ले ली गई थी और Suryakumar Yadav को कप्तान बनाया गया था। लेकिन अब चयनकर्ताओं की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से ये इशारा किया गया है, ये रिपोर्ट्स हैं कि अगर hardik pandya लगातार फिट रहते हैं, सभी फॉर्मेट मतलब लिमिटेड ओवर फॉर्मेट के सभी मैचेस खेलते हैं, अवेलेबल रहते हैं खुद के चयन के लिए, तो फिर से कप्तान बन सकते हैं। Suryakumar Yadav को एक टेस्टिंग विकल्प के तौर पर, एक ऑप्शन के तौर पर कप्तानी दी गई थी, जहां पर वो खरे उतरे। Suryakumar Yadav की कप्तानी में भारत ने श्रीलंका का दौरा किया था और तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज तीन शून्य से अपने नाम की। पहले दो मुकाबले भारत ने एक तरफा अंदाज में जीते, जबकि आखिरी मुकाबला सुपर ओवर में शानदार तरीके से Suryakumar Yadav ने उस मैच में गेंदबाजी भी की थी, हैट्रिक पर भी थे और सीरीज़ भारत को जिताई थी। प्लेयर ऑफ the series का अवार्ड भी Suryakumar Yadav के खाते में गया था। लेकिन अब हार्दिक के लिए दरवाजे खुल चुके हैं। हालांकि hardik pandya की फिटनेस को लेकर, सूर्यकुमार को कप्तान बनाने को लेकर अजीत अगर ने अगरकर ने क्या कुछ कहा था वो भी आपको बताते हैं। जब Suryakumar Yadav को कप्तान बनाया गया श्रीलंका दौरे से पहले, तब team india के मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर ने अपने एक बयान में कहा था, Suryakumar Yadav एक अच्छा विकल्प हैं, उन्होंने अपनी प्रतिभा दिखाई है। वहीं हार्दिक हमारे लिए एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, उनके जैसा टैलेंट पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन उनकी फिटनेस पिछले दो साल में एक बड़ी चुनौती रही है। ऐसे में हम कप्तान के तौर पर एक ऐसे खिलाड़ी को चाहते हैं जो हमेशा उपलब्ध रहे और अपना रोल अच्छे से निभा सके। सूर्या में वो सारी क्वालिटी नज़र आती हैं। अगरकर ने भी कहा था कि hardik pandya की जगह भर पाना बहुत मुश्किल है, hardik pandya हमारे लिए बहुत अहम खिलाड़ी हैं, लेकिन वही चीज़ है पिछले दो ढाई साल में उनकी जो फिटनेस रही है वो उनका साथ देती हुई नजर नहीं आई, इसी चल इसी कारण उनको कप्तान नहीं बनाया गया। खैर, अब देखना दिलचस्प रहेगा कि आने वाले समय में Hardik Pandya white ball format के कितने मुकाबले खेलते हैं, अपने आप को हर एक मैच के लिए अवेलेबल रख पाते हैं, नहीं रख पाते हैं, फिटनेस उनकी कैसी रहती है, क्योंकि अगले साल चैंपियंस ट्रॉफी होने वाली है और दो हज़ार छब्बीस में भारतीय सरजमी पर भारत और श्रीलंका की मेज़बानी में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी होगा और टी ट्वेंटी में team india चैंपियन है, ऑलरेडी अपना खिताब बचाने मैदान पर उतरेगी। अब देखते हैं कि दो हज़ार छब्बीस में भारत का टी ट्वेंटी कैप्टन कौन होगा, mister three sixty degree Suryakumar Yadav या फिर कुंफू पांड्या hardik pandya. आपको क्या लगता है? कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।